ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
Chaitanya Charitamrita अंतलीला चैप्टर ट्वेल्व प्रयास संख्या ट्वेंटी वन। हम्म तो हमने सुना किस प्रकार यात्रा चल रही थी और शिवानंद सेन पीछे रह गए थे कर कर देने के लिए, टैक्स देने के लिए। यात्रीगण आगे चले गए थे और इस कारण से अब यात्रीगण को ये समझ नहीं आ रहा था कि हमें जाना कहाँ है, तो वहाँ पर वेट करने लगे। तब नित्यानंद प्रभु एक लीला स्टार्ट करते हैं जिसमें वो दिखाते हैं कि मुझे बहुत भूख लग रही है, कहाँ है शिवानंद सेन, क्या व्यवस्था है, सारी क्यों व्यवस्था है, मैनेजमेंट खराब है, ये खराब है, वो खराब है, मैं श्राप देता हूँ कि इसके पुत्र मर जाएं, हम्म? तीनों पुत्र मर जाएं, तीनों ही। सुनी शिवानंदेर पत्नी कांदिते लागिला, हे न काले शिवानंद घाटी है आइला। अब क्या हुआ, ये शाप सुनकर शिव शिवानंद सेन की पत्नी तो रोने ही लगी वहीं पर हाँ, कि नित्यानंद प्रभु अगर किसी को श्राप देंगे क्या होगा उसका। हाँ, तो शिवानंद तो पत्नी रोने लगी जोर जोर से, धाड़े मार के, क्या हो गया ये, हाँ। और शिवानंद सेन घाटी से लौट आए, तब तक वो वहाँ से टैक्स वगैरह दे के लौट आए। शिवानंदेर पत्नी तारे कहे न कांदिया, पुत्रे शाप दिछे न गोसाई वाट वहां सा न पाइया। उनकी पत्नी ने रोते हुए बताया कि नित्यानंद प्रभु ने हमारे पुत्रों को मरने का शाप दिया है क्योंकि उन्हें रहने का स्थान नहीं मिल पाया। हम्म? तो ये इसके ऊपर हमने खूब चर्चा करी थी कि हमारे मुंह से कैसे अपशब्द निकल जाते हैं यदि हमें कोई इनकन्वीनियंस होती है तो भक्ति का एक्चुअली में व्यक्ति का तभी पता चलता है। इसलिए कहते हैं कि the greatness of a man is known by ability to tolerate provoking situations, कि कोई व्यक्ति विषम परिस्थितियों में कैसे रिएक्ट करता है उसी से उस आदमी की महानता का पता चलता है। हमने बड़े से बड़े पुराने पुराने भक्तों को बिखरते हुए देखा, दो सेकंड में गुस्सा, ज़बरदस्त गुस्सा आ जाता है, ऐसा कैसे, ऐसा क्यों। और फिर चाहे गुस्से में हमारी आवाज़ कुछ और ही निकलती है, मतलब कि कई बार तो गुस्से में गाली गलौज निकलता है, कई बार गुस्से में आवाज़ कुछ और ही निकलती है, हम फिलोसफी के अनुसार बोलने लगते हैं। हाँ, यही तरीका है वैष्णव से बात करने का, ऐसे करी जाती है वैष्णव से बात, हाँ हम तो हैं ही पतित। अब आदमी बोल तो ये सब रहा है लेकिन वो है ना अपनी ही निंदा से, फिलोसफी तो यही कहती है कि व्यक्ति अपने आप को वैष्णव नहीं मानता है, फिर वो ऐसे कह सकता है वैष्णव के साथ बात करने का यही तरीका है क्या? तो इसका मतलब वैष्णव मानता है अपने आप, इसका मतलब वो अपने आप को पतित नहीं मानता। जब पतित नहीं मानता तो पतिता पाव पतित पावन अवतार की कृपा कैसे मिलेगी? तो आए पतितों का उद्धार करने, बाकी लोग खुद अपना अवतार अवतार उद्धार कर लें नाम जप से, बाकी चीज़ों से। लेकिन चैतन्य महाप्रभु तो पतितों का तो कहेंगे प्रभु जी इसका मतलब क्या पतित हो जाए अगर पतित नहीं है तो। ये एक और मिसकंसेप्शन है, डाउट है, कंफ्यूजन है कि पतित हैं तो हो क्या जाएं, लेकिन मानते नहीं हैं। इसलिए पतित जो मानता है अपने आप को, उसका उद्धार करने के लिए चैतन्य महाप्रभु संसार में आए हैं। जो पतित नहीं मानता, अपने आप को शुद्ध मानता है, उसका उद्धार, उसकी जिम्मेदारी उसके ऊपर है। तो कई बार हम ऐसे नेगलेक्ट होने पर या किसी के द्वारा कुछ बोले जाने पर ऐसे रिएक्ट करने लगते हैं, गुस्सा तन तना जाता है हमारे हृदय में, सर पे तन तना जाता है। हुँ? अपने साथ हो जाए आदमी को एक बार फिर भी सहन कर लेता है, लेकिन यदि उसके बच्चे के साथ कुछ हो जाए, जैसे शिवानंद सेन की पत्नी यहाँ तमतमा गई है, बच्चे को कैसे कह दिया, इसको कैसे कह दिया, हमारे साथ ही ऐसा क्यों होता है, इसी के साथ ऐसा क्यों होता है। हुँ? तो शिवानंद सेन क्या उत्तर देते हैं, हाँ, सुनते हैं इसको। तेहों कहे बाउली कहीं ना मरिस कांदिया, मरुक अमारती न पुत्र तारा बलाई लैया। शिवानंद सेन ने कहा, अरे पगली तुम व्यर्थ क्यों रो रही हो? नित्यानंद प्रभु को जो असुविधा हुई है हमारे कारण हुई है, उसके लिए हमारे तीनों पुत्रों को मरने दो। क्या तुम मरो, तुम्हारा खानदान मरे, मैं तो चली अपने बच्चों के साथ। तो कई बच्चे पैदा कर चुके हैं हम, जब हम पिछले जन्मों में हम लोग पुरुष भी स्त्री रहे होंगे, ऐसा तो नहीं है। हम लोग जब बिच रहे होंगे तो एक साथ चार पाँच छः छः बच्चे पैदा होंगे। सुअर ने भी आठ दस बच्चे पैदा किए होंगे। बच्चे पैदा करने में तो हमने रिकॉर्ड तोड़ के आए होंगे हम इस संसार में। कितने बच्चे पैदा कर दिए पता नहीं। ऑल दो कृष्ण कहते हैं कि मैं हूँ बीज देने वाला, लेकिन हम सोचते हैं हम हैं बच्चा पैदा करने वाले। बच्चे तो दक्ष प्रजापति ने भी पैदा किए, हाँ लाखों बच्चे पैदा किए उन्होंने, लेकिन अपने को कंट्रोल नहीं कर पाए और शिव जी के सामने भयंकर अपराध कर दिया तो बकरे का सर मिल गया। तो इस प्रकार जो हमारी अटैचमेंट्स हैं ये हमसे अपराध करवाती है। हम भूल जाते हैं, हम रोज ही पढ़ते हैं हम क्षेत्र नहीं हैं, हम क्षेत्रज्ञ हैं। <laughs> गीता में हम देह नहीं हैं, हम देही हैं। लेकिन समहाउ वो इल्यूजन इतना ज़बरदस्त है कि व्यक्ति को हमेशा ये लगता है कि वो एक यही देह वो है, देह का अपमान तो उसका अपमान, देह को कष्ट तो उसको कष्ट, और देह से निकला हुआ एक पीस, उसका पीस, उसके शरीर का अंग, यानी कि उनका बच्चा। ये भी एक सोचने की बात है कि देह से मल भी निकलता है, वो भी एक पीस निकलता है, लेकिन मल से आसक्ति नहीं है, उससे आसक्ति है। तो ये क्योंकि हम जानते हैं अशुद्ध है, गंदा है, फेंक दो। हुँ? कभी अचानक से ऐसे ही मल से किडनी निकल जाए तो आदमी बड़ा परेशान हो जाए, ओ किडनी, मेरी किडनी। तो ये सब चेतना की बात है ना कि हम जानते हैं कि मल है, वेस्ट है, तो विचार से ही सब कुछ होता है।
जैसे हम कई बार एग्जाम्पल बोलते हैं कि हमें एकदम से किसी गाड़ी में डेंट पड़ा तो हम हाँ, और आगे जाके देखा तो किसी और की गाड़ी है, तो शांति ठंड पड़ जाती है। तो ये भी चेतना की बात है, मैं, मैं और मेरा। तो जब मेरा यानी कि हमारे बच्चों को कुछ होता है तो हमारी सारी फिलॉसफी समाप्त हो जाती है उसके बाद। लेकिन शिवानंद सेन क्या बोल रहे हैं अपनी पत्नी को कि मर जाने तो क्या दिक्कत है। हम्म? नित्यानंद प्रभु को जो असुविधा हुई है हमारे कारण हुई है। आदमी ऐसा सोच नहीं पाता है, अक्सर कहता है असुविधा हुई है, लेकिन असुविधा होने के बदले में क्या तुम किसी को मरने का श्राप दे सकते हो? यही सीखा है इन्होंने, यही है वैष्णव परंपरा। फिर वही बात आ जाती है सारी, ये सारी फिलोसफी हम दूसरे पे लगाने लगते हैं अक्सर। एक लाइव एग्जाम्पल है, Sri Chaitanya Charitamrita लाइव एग्जाम्पल दे रही है, यानी कि हमारे बच्चे, और ऐसा और भी, और भी एग्जाम्पल है ऐसे। श्रीवास ठाकुर का एग्जाम्पल आपको याद होगा, जिसमें वो उनके श्रीवास आंगन में उनके पुत्र, पुत्र की मृत्यु हो गई अंदर, और he does not want to create any inconvenience. वो कोई ऐसा रोना धोना शुरू करेंगे तो महाप्रभु नाच रहे हैं, नित्यानंद प्रभु नाच रहे हैं, सारा असुविधा हो जाएगी इन सब लोगों को। इसलिए वो अपने पुत्र की मृत्यु के लिए उनको बोल रहे हैं कि यदि तुम रोगी तो मैं गंगा जी में कूद के मर जाऊंगा, मैं भी मर जाऊंगा, अभी तो यही मरा है। तो ऐसा बोल के वो चुप, अब क्या ऐसे रोए आदमी। हाँ, राजा हरिश्चंद्र की कहानी सुनते हैं, उनका पुत्र मर गया, शमशान में आया, शमशान में जमीन चाहिए, इतना तो हक, हक हर किसी का हक हो सकता है ना। उन्होंने नहीं जी, यहाँ पे तो पैसा लगता है, होता है ना शमशान में पहले पैसे जमा करने पड़ते हैं, पैसे दो, मैं तो यहाँ जस्ट एक नौकर हूँ, मेरा ही बेटा आया है। फिर नहीं, इसको दफनाने से पहले <clears throat> आपको पेमेंट करनी पड़ेगी। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल <clears throat> हम शास्त्र में सुनते आए हैं। तो इसलिए यही चरित्र जो है भगवान के हृदय को रिझाता है वास्तव में, यही समझने की बात है। हमारी तपस्या भी नहीं रिझा पाती, जो हम कई बार बहुत जल्दी उठ जाते हैं, बहुत सारी तपस्या हम करते हैं, लेकिन ये, ये, ये भक्तिमय तपस्याएं हैं, लेकिन अल्टीमेटली अगर इससे हृदय निर्मल नहीं हो रहा है तो इसका मतलब अहंकार बहुत ज़्यादा भरा पड़ा है अंदर से, इल्यूजन बहुत ज़्यादा भरा पड़ा है। हाँ, लेकिन शिव तो इस प्रकार से शिवानंद सेन क्या कहते हैं, अरे पगली क्यों रो रही हो, हमसे असुविधा हुई है ना, मरने तो कोई बात नहीं। ये तो बलि प्रभु पाशे गैला शिवानंद, उठी तारे लाथी माइला प्रभु नित्यानंद। और कोई कहेगा कि इस बात से तो जरूर सामने वाले का हृदय फट गया होगा, लेकिन ये नित्यानंद प्रभु हैं, नित्यानंद प्रभु। हम्म, हम्म, गुरु की बड़ी कृपा होती है किसी के अंदर से सब कुछ मिटाने के लिए, सारे विकार मिटाने के लिए वो बड़ी तपस्या ले लेते हैं। हाँ, जैसे, जैसे वामन देव ने बलि महाराज की ले ली, सब कुछ देने के बाद गिरफ्तार कर लिया गया। तो यहाँ क्या करते हैं, इतना बोला शिवानंद सेन ने, फिर क्या करा नित्यानंद प्रभु ने, नित्यानंद प्रभु शिवानंद सेन के पास गए और उठकर एक उसको पाद प्रहार किया, एक लात मारी, ले दुष्ट कहीं के, कहाँ पे था इतने से।
पहले शाप दिया है, उसके ऊपर शिवानंद सेन क्या कह रहे हैं, कोई बात नहीं मरने दो, हमसे गलती हुई है। उसके बाद आके एक लात मार दी जाए। <clears throat> फिर, फिर क्या होगा? फिर तो उसके बाद तो हम सब भूल जाएंगे एवरीथिंग। हम्म? फिर हम अपने असली करेक्टर पर आएंगे, जो हमने बरसों से जिसको डेवलप किया है, बड़ी मेहनत करके हमने डेवलप किया ना शरीर को और अपनी चेतना को, अब उस पर आ जाएंगे, वो जानवर प्रवृत्ति पर आ जाएंगे, जानवर। उसके बाद जो होगी घूसा, लात, हम्म, गाली गलोच, सब भूल जाएंगे हम लोग। तो इस प्रकार से पाद प्रहार से क्या हुआ? आनंदित हैला शिवाय पाद प्रहार पाया, शीघ्र वासा घर कैला गौड़ गरे गिया। पाद प्रहार से अत्यधिक प्रसन्न होकर शिवानंद सेन ने तुरंत एक ग्वाले के घर में नित्यानंद प्रभु के आवास की व्यवस्था कर दी। <laughs> हाँ, रहने की व्यवस्था कर डाली। और कैसे करी? प्रसन्न होकर, पाद प्रहार से अत्यधिक प्रसन्न होकर। हम्म? ये आचरण है। अम, यहाँ पर शिवानंद सेन इस प्रकार से प्रसन्न हुए। हम देखते हैं अद्वैत आचार्य भी ऐसे प्रसन्न हुए। अद्वैत आचार्य को भी भगवान ने ऐसी मारा था एक बार, जबरदस्त पिटाई करे थी, सच में मुक्कों से मारा था, पटक धुआं धूं धूं करके मारा। उनकी पत्नी भी हाय मर जाएगा, बूढ़ा मर जाएगा, मत मारो मर जाएगा। हम्म? महाप्रभु ने दो धमा धमा मारा उनको, और उसके बाद वो नाचने लगे। Because that proves that I am your servant. Servant को ऐसे मारा जाता है। लेकिन आजकल ऐसा रिपीट करने का प्रयास ना करें, क्योंकि आजकल अगर बच्चों को डांट भी दिया जाता है तो माता-पिता लड़ने के लिए आ जाते हैं, तो बड़ों को तो क्या बोल दिया जाए तो क्या होगा। इसलिए कलयुग में किसी के अहंकार को तोड़ना इस प्रकार से पॉसिबल नहीं है। इतनी ह्यूमिलिटी समाप्त हो गई। तो बीइंग प्रैक्टिकल आज के संसार में, क्योंकि उससे और अपराध होते हैं, तो हम लोग ऐसा कुछ नहीं करते हैं कि किसी के अहंकार को ठेस पहुंचे और वो फिर और ज़्यादा बवाल करे, उससे वैष्णव अपराध हो। इसलिए बेटर है कि इस प्रकार का करेक्शन करने की नकल ना करी जाए। इस तरह का करेक्शन करने के लिए करने वाले और कराने वाले में ख़ास तौर पे बहुत शुद्धि चाहिए। तो कराने वालों के अंदर इतनी शुद्धि रही नहीं है। मैं सुन रहा था एक बार एक लेक्चर में कि आत्मसमर्पण देखिए कैसे होता है। आदमी को जहाँ बेनिफिट दिखता है ना, वो आत्मसमर्पण कर देता है। तो बता रहे थे एग्जाम्पल, हम लोग कई बार एयरपोर्ट में जाते हैं और एयरपोर्ट में वो कहता है जी जूते उतारिए, ऐसा तो हमारे साथ भी हो रखा है, जूते उतारता है, बेल्ट उतारिए, जैकेट उतारिए, मतलब क्या बेशर्मी है। और कितना आदमी कितना नीचे गिर जाता है। एक कांस्टेबल है, कोई आदमी है, उसके सामने वो जूते उतारता है, अपने सब कपड़े उतार देता है, कुछ भी करा लो उससे उस वक्त, कुछ भी करा लो, मोबाइल हटाओ, ये हटाओ, वो हटाओ, जैसा मर्जी करा लो। क्यों? क्योंकि वहाँ उसकी फ्लाइट है, जरा सा पंगा किया तो फ्लाइट निकल गई, यहाँ झगड़ा हो जाएगा, कुछ लोग आ जाएंगे, इकट्ठे हो जाएंगे, तब तक फ्लाइट निकल जाएगी। ही नोज कि उसकी फ्लाइट निकल रही है, इसलिए जो कराना है करा। हाँ, कैसा आदमी तितर बितर सा जाता है, देखते हैं ना, काफ़ी पाँच दस मिनट तक तो अपने सामान ही बटोरता रहता है वो, इधर इधर इधर, जूते पहन कहाँ है, वो इसी में लगा रहता है पाँच दस मिनट। बताइए कितना वुलनरेबल, मतलब एक लाचार सा बना दिया जाता है आदमी को। और वो आदमी अच्छा खासा रिस्पेक्टेड आदमी, तो आदमी लेकिन सब कुछ कराने को तैयार है, लेकिन कहीं बाहर अगर कोई ऐसा आदमी करने लग जाए, हाँ कुछ भी बोल दे, प्रभु मोबाइल साइलेंट कर लो, बस इतने में भी बवाल हो जाएगा। अभी तो उसने कपड़े भी उतार दिए अपने। हाँ, कई विदेशी फ्लाइटों में उतरवा, कई चीज़ें उतरवा दी जाती हैं, तो आदमी करने को तैयार हो जाता है क्योंकि उसको लाभ दिख रहा है ना सामने एक। तो ऐसे ही अगर हम ये सोचें कि हमारे इस आचरण से हमें वो लाभ मिलेगा कि हम भगवान के धाम में जा पाएंगे, वो फ्लाइट भी निकल रही है तेज़ी से, हुँ? और उस फ्लाइट को पकड़ना है तो यहाँ पर माहौल क्रिएट करेंगे तो फ्लाइट निकल जाएगी। इसलिए हर चीज़ को बड़ी शांति से हम सहन करके यदि आगे बढ़ें तो इससे भगवान की प्रसन्नता होगी, हम फ्लाइट को पकड़ पाएंगे, नहीं तो फ्लाइट निकल जाएगी, हम लड़ लेंगे दो चार से, दो चार को मुक्का मार के गिरा देंगे, बदला ले लेंगे, लेकिन फ्लाइट निकल जाएगी। तो शिवानंद सेन क्या किया उन्होंने, वो बड़े प्रसन्न हो गए, हाँ, और नित्यानंद प्रभु के आवास की व्यवस्था कर दी। बात खत्म। चरणे धरिया प्रभु रे वासाए लैया गैला, वासा दिया हष्ट हैया कही ते पाक लागिला। शिवानंद सेन ने नित्यानंद प्रभु के चरण कमल पकड़ लिए, हाँ, और उन्हें निवास स्थान पर ले गए। उन्हें कमरा देने के बाद अत्यंत प्रसन्न होकर शिवानंद सेन ने इस प्रकार से कहा। हाँ, अब ऐसे समय में पत्नी और बच्चों का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। आपको याद होगा हुसैन शाह की पत्नी ने अपने पति के पीठ में घाव देखा, बोला ये क्या ऐसा घाव है? हुसैन शाह ने कहा ये सुबुद्धि रॉय, ये मेरे बचपन में मेरे मालिक थे, हम्म, मुझसे कुछ गलती हो गई थी, मैं कुछ नहर वहर खोद रहा था, सर्वेंट था, he was just a servant, बाद में इतना बड़ा आदमी बन गया। तो उन्होंने मेरे को एक चाबुक मारा, उसका निशान मेरे पीठ पर रह गया, बट उनकी मेरे पर बड़ी कृपा है, उन्होंने मुझे बचपन से संभाला संभाला, आज मैं जो भी हूँ उन्हीं की कृपा से हूँ। पत्नी कहती क्या ऐसा मारा तुम्हें, तुम्हारी कोई रिस्पेक्ट है कि नहीं, आत्मसम्मान है कि नहीं तुम्हारा, तुम यहाँ के राजा हो, एक व्यक्ति ने तुमको ऐसा मारा, दरिद्र और खूंखार दरिंदा कहीं का, उससे तुम्हें बदला लेना ही चाहिए। और वो समझा रहा है कुछ, नहीं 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 बदला लेना ही चाहिए, बदला लेना ही चाहिए। ऐसा हमारा दिमाग खराब, हमारे शुभचिंतक हमारा दिमाग खराब करते हैं, ऐसे शुभचिंतक को गोली मार देनी चाहिए। शुभचिंतक नहीं है वो। एक्चुअली में हम अपने मित्र किसको बनाते हैं, यही सबसे बड़ी समस्या है। हम अक्सर चर्चा करते हैं ना, हमारे मित्र भगवान के आधार पर नहीं बनते हैं, जिनसे हमारी बनती है, जिनसे हमारी मैच कर जाती है ना फ्रीक्वेंसी, उसको हम मित्र बनाते हैं। तो मित्रता कृष्ण पर आधारित नहीं है। कई बार वो मित्र भक्ति में नहीं भी रहता है तो भी हमारा नहीं नहीं प्रभु जी, प्रभु जी मित्र है, प्रभु जी कैसे छोड़ दें प्रभु जी, बचपन से है आप, या हमारे बड़े निकट संबंध रहे, अब नहीं है तो कोई बात नहीं, मैं छोड़ नहीं पाऊंगा प्रभु जी। हम्म?
तो हमारी जो रिलेशनशिप है ये उसके आधार पर नहीं है। इसी प्रकार से कई कई का सारा बेड़ा गर्क मंथरा की वजह से हुआ। ऐसे मित्र जो है बर्बाद कर देते हैं। जो मित्र गुरु परंपरा की बात को समझाए वही मित्र है, हाँ, चाहे वो कितने कड़वी क्यों ना लगे, वास्तव में वही मित्र है। लेकिन हमें जो हमारी सपोर्ट कर देना ऐसे में, आज पता है मेरे साथ क्या हुआ, ऐसा किया उसने, उसने ऐसा किया मेरे साथ, हाँ मैं जानती हूँ यहाँ पर तो ऐसा ही है, मेरे साथ भी ऐसे ही होता है, हाँ हम जान, बस उसके बाद शुरू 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 प्रजल्प अपराध। ज़्यादा देर नहीं है कि कृष्ण भक्तों के संग से दूर कर देंगे। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हमारे आसपास ऐसे लोग ना हों जो हमें ऐसी पट्टी पढ़ाए। तो ऐसे में हमने सुना कि हुसैन शाह की पत्नी ने कुछ और ही पट्टी पढ़ा दी और उन्होंने सुबुद्धि राय के ऊपर एक मुस्लिम द्वारा किया गया झूठा जल उसके ऊपर उड़ेल दिया। हालांकि वो एक अलग घटना है कि सुबुद्धि राय कैसे उस प्रकार से भगवान चैतन्य से मिले और वृंदावन गए इस प्रकार से। लेकिन यहाँ पर भी कुछ ऐसा हो सकता है, यहाँ पर उसकी पत्नी कुछ भड़का सकती है, अरे तुम्हारे बच्चों को गाली दी गई, तुम्हें लात मारी गई। लेकिन नित्यानंद, लेकिन ये जो प्रभु जी हैं शिवानंद सेन, ये बड़े पक्के हैं इन बातों में लेके। हाँ, आदमी को पक्का होना चाहिए, कोई किसी को भड़का नहीं सकता है जब तक वो खुद ही नहीं भड़कता है। उसकी अपनी अंदर की चेतना खराब कोई कर नहीं सकता है जब तक वो अलाउ नहीं करता है। और अलाउ कब कर देता है? अपने को किस, किसी को शुभचिंतक मान के उसकी बात समझ के अलाउ कर देता है। हुँ? क्या बोलते हैं, आजी आजी मोरे भृत्य करी अंगीकार कैला, ये मन अपराधे भृत्य योग्य फल दिला। आज आपने मुझे अपने सेवक के रूप में स्वीकार कर लिया है और मेरे अपराध के लिए उचित दंड भी दिया है। This is the consciousness of a Vaishnava. ऐसे में डेवलप करनी है, नहीं तो फ्लाइट निकल जाएगी। यही चक्कर है अगर ऐसा नहीं करेंगे तो। कि अगर मुझे दंड मिला है तो मुझे इसका मतलब आपने सेवक के रूप में स्वीकार किया, नहीं तो कौन किसकी परवाह करता है, कौन किसी को दंड करे। दंड देने में एनर्जी लगती है, सर में गर्मी होती है, दंड देना मुश्किल काम है। हाँ, इग्नोर करना बड़ा आसान है संसार में, बड़ा आसान है इग्नोर करना। इसलिए हम कहते हैं ना किसी को भूखे को रोटी दे दो जी, रोटी देना आसान है, पैसा देना आसान है, लेकिन उससे जप कराना, उससे जप कराते हुए सो क्यों रहा है, ऐसा क्यों किया आपने, जल्दी क्यों नहीं उठते हो, साधना स्कोर कम क्यों है आपका, क्लास में क्यों नहीं आ रहे हो, फिजिकल टेस्ट देना पड़ेगा, ये कहना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा। हाँ, इसमें बड़ी मुसीबत है। नहीं तो अपनी ज़िंदगी अपना जप करो आराम से, आनंद ही आनंद है जीवन में। ये मुश्किल काम है, कोई तभी करता है जब वो मानता है, भला चाहता है। ऐसे में हम लोग सोच लेते हैं कि क्या वास्तव में भला चाहता है, अगर भला चाहता तो मुझे मारता, मुझे गाली देता, मेरे बारे में ऐसा कहता, किसी को ऐसा कहता। हुँ? ये घटना है, यानी कि हम चाहते हैं कि हमारे बारे में अच्छी अच्छी बातें हों तो सब परफेक्ट है।
जहाँ कहीं गड़बड़ हो तो, तो ये थोड़ा समस्या है। लेकिन हम, हाँ, हम डॉक्टर के सामने नंगे हो जाएंगे, हम वो चेकर के सामने फ्लाइट वहाँ पर नंगे हो जाएंगे, हुँ? लेकिन भक्तों के साथ सारा अहंकार पैदा हो जाएगा। तो ये इसके विपरीत हम कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं अपने शास्त्रों में। तो शिवानंद सेन क्या कहते हैं कि आपने मुझे सेवक के रूप में स्वीकार किया है, मेरे अपराध के लिए उचित दंड भी आपने दिया है। शास्ति छले कृपा कर ए तोमार करुणा, त्रिजगते तोमार चरित्र बूझे कौन जना। हे प्रभु, आपके द्वारा दिया गया दंड आपके हेतु की कृपा है। तीनों लोकों में ऐसा कौन है जो आपके वास्तविक चरित्र को समझ सके? वास्तव में कोई नहीं है ऐसा व्यक्ति, केवल परम वैष्णव ही, उसका ही हृदय ऐसा हो सकता है। इसलिए ऐसा हृदय भगवान को जीत लेता है और फ्लाइट में बिजनेस क्लास मिलती है उसके बाद। हम्म, यमदूत छटकते भी नहीं है, बल्कि विष्णुदूत स्वयं आते हैं और क्या लेके आते हैं, बड़ा हंस वाहन और बढ़िया बढ़िया वाहन में सीधा वैकुंठ में पहुंचता है। हम्म, लेकिन उसके लिए ऐसा चरित्र डेवलप करना पड़ता है, अजात शत्रु जिसको कहते हैं, जो किसी को अपना शत्रु ना माने, ऐसा लक्षण होता है भक्तों का। तो हम कहते हैं कि आपके द्वारा दिया गया दंड जो है बहुत बढ़िया है, ये इसकी कृपा है वास्तव में आपकी। ब्रह्मार दुर्लभ तुम्हार श्री चरण रेणु, हेन चरण स्पर्श पाइला मोर अधम तनु। आपके चरण कमलों की धूल ब्रह्मा को प्राप्त नहीं है और आपने ये धूल मेरे शरीर पे लगाई, लगाई ना, मारा तो पैर की धूल लगी ना शरीर पे। क्या बढ़िया सोचने की बात है सारी। आदमी कहता रहता ना, अपने चरण की धूल समझ लीजिए प्रभु जी। अच्छा धूल समझ लें, इधर आप पास में ले ताड़, हाँ, वो पैर को उठाया और खींच के गुरु जी को इधर <laughs> धूल में कर दिया गुरु जी का काम। अरे अभी धूल मांग रहा तो धूल ही तो दी थी, ऐसे थोड़ी होता है धूल दी थी। यहाँ बैठाइए सबके सामने अनाउंस किया, आज मैं अपनी धूल इनको देने जा रहा हूँ क्योंकि ये परम वैष्णव है, ये इनकी धूल से इनका तिलक किया जाता है। हाँ अब लगा कुछ सम्मान मिला। धूल ऐसे थोड़ी देने को कहा था मैंने कि लात मार के धूल दे दो। तो यही है वैष्णव सिद्धांत। इसीलिए गौड़ीय वैष्णव हम्म, संसार में इतना बड़ा परिवर्तन ला पा रहे हैं। श्रील प्रभुपाद ने इसी चेतना से इतना बड़ा परिवर्तन लाया। हम सुनते हैं चैतन्य महाप्रभु प्रकाशानंद सरस्वती वाराणसी में किस प्रकार उन्होंने प्रचार किया। अमेजिंग कि वो ऐसी जगह में बैठ गए जहाँ पर लोग पैर धोते थे। Krishna is sitting in such a place. तो यही हमारा गहना है वास्तव में। इसको अगर हम प्राप्त कर पाएँ, चौंसठ माला कर रहे हैं, नो प्रॉब्लम, गुड है, करिए, लेकिन उससे प्रार्थना यही कीजिए कि हमारे अंदर ये डेवलप हो पाए।
तो कह रहे हैं कि आपके चरण कमल की धूल ब्रह्मा तक को प्राप्त नहीं है और आपने इन चरण कमलों से मेरे अधम शरीर का स्पर्श किया है। आजी मोर सफल हिल जन्म कुल कर्म, आजी पाइनु कृष्ण भक्ति अर्थ काम धर्म। आज मेरा जन्म, मेरा परिवार तथा मेरे कर्म सभी सफल हो गए। आज मैंने धर्म, अर्थ, काम तथा अंत भगवान कृष्ण की भक्ति प्राप्त की है। देखिए ये लात बड़े प्यार से नहीं मारी गई है, ध्यान रखिएगा इस बात को। चल हट पगले, <laughs> ऐसे लात नहीं मारी है, लात मारी है गाली देते हुए, तेरे बच्चे मरे तेरे ले, ऐसे मारी गई है। उसके ऊपर ये रिएक्शन है शिवानंद सेन का। इससे पता चलता है कि क्या भाव है भगवान के शुद्ध भक्त का। कहते हैं कि आज मैंने अर्थ, धर्म, काम सब प्राप्त कर लिया, सब सफल हो गया, जन्म, परिवार सब कुछ सफल हो गया। सुनी नित्यानंद प्रभु आनंदित मन, उठी शिवानंद कैला प्रेम आलिंगन। एक तो लात मिली और मिला आलिंगन, दोनों चीजें मिल गई इस स्वभाव के कारण। नित्यानंद प्रभु इतने प्रसन्न हो गए कि उठे और प्रेम आवेश में आकर शिवानंद का आलिंगन कर लिया। हम्म? क्या प्रेम परस्पर रहा होगा दोनों का उस वक्त, अश्रुधारा बही होगी, जबरदस्त प्रेम रहा होगा। हम्म? ऐसे भाव को देखकर अभी देखिए कितना ये है वैष्णव, ऐसे ग्रंथ को पढ़ने के बजाय पता नहीं कौन सी दुनिया में क्या पढ़ रहे हैं हम, कौन से परंपराओं में जा रहे हैं, कौन से गुरुजी बना रहे हैं, क्या कर रहे हैं। हम्म? जहाँ चैतन्य चरितामृत नहीं, वो, वो क्या है वहाँ पर, क्या परंपरा है वो। <laughs> तो ये कभी भी कह सकते हैं, क्योंकि कलयुग में हाँ क्या कहते हैं, सब अवतार सार शिरोमणि, हम्म, केवल आनंद कंद। ये है गौर है निताई, जिसने यदि गौर ना होते, जिसने गौर को नहीं भजा, जिसने नित्यानंद को नहीं भजा, उसने क्या भजा वास्तव में? क्योंकि ये इनका चरित्र है, ये चक्र लेके नहीं आए हैं, हम्म, ये राम जी के इतने धनुष लेके नहीं आए हैं, ये क्या लेके आए हैं, ये हरिनाम लेके आए हैं। ये हमारे हृदय के जो पाप हैं उसको समाप्त करना है, ये पापी को समाप्त करने नहीं आए हैं। हम्म? किसी को इन्होंने मारा नहीं, जगाई नहीं, मदाई मदाई चक्र से मारने आ गए थे भगवान, लेकिन नित्यानंद प्रभु का अरे महाप्रभु ऐसे तो आप सभी को मार डालोगे, आप इसके हृदय के इस गंदगी को मारिए ना। तो इसी प्रकार से यही नित्यानंद प्रभु और चैतन्य महाप्रभु के हमारे जो, हमारे जो वंशज हैं, वंशज कह लीजिए या उनके शिष्यगण हैं, परंपरा है, उनके अंदर ये भाव पैदा हमें करने का प्रयास करना चाहिए। हम्म? ये नहीं है तो किसी ने दीक्षा ले ली तो कुछ मत समझिए, दीक्षा भी एक तरह का आई वॉश हो जाएगा इन that case. हम गुरु की अपराध कर रहे हैं, काहे का दीक्षा? जिनसे दीक्षा ली उन्हीं के प्रति उनकी बात ना मान रहे हैं, ना कर रहे हैं, ना उनकी परंपरा में जुड़ रहे हैं, ना उनकी मिशनरी एक्टिविटीज में पार्ट पार्टिसिपेट करना है, ऐसा मूड डेवलप कर रहे हैं हम, काहे के दीक्षित हैं हम लोग और क्या दीक्षा की तैयारी कर रहे हैं हम लोग? कोई नाम मिल जाएगा तो बड़ा काम हो जाएगा। आपको क्या लगता है नाम मिल जाएगा तो क्या हो जाएगा? हम्म?
ध्यान रखिए, ये नाम इसलिए है, समझ लीजिए, कई बार ऐसा लोग सोचते हैं कि मेरा नाम ऐसा है ना तो मैं इसका मतलब ऐसे धाम में जाऊंगा, मेरा नाम ऐसा पड़ा नरसिंह अवतार दास माना, अच्छा मैं नरसिंह भगवान के लोक में जाऊंगा, इसका मतलब ऐसा कुछ नहीं है। आप तो ये समझ लीजिए नाम जो दिया गया है उसके कारण कोई व्यक्ति या हम अब नाम भगवान का ले रहे हैं, बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। नाम पता नहीं क्या सुन के आदमी लगता है यस, कई बार तो दास वर्ड खत्म हो जाता है, नरसिंह अवतार, यस नरसिंह अवतार, हम्म, ऐसे ऐसे नाम है ना तो आदमी को लगता है मुरली मनोहर होता है, मैं ही हूँ मुरली मनोहर, निकल पड़ते हैं माताओं को पटाने के लिए, मुरली मनोहर आया रे आया रे। हाँ, भूल जाता है दुष्ट कहीं के, मुरली मनोहर का दास बनो पहले, मुरली मनोहर नहीं बनना है। हम्म, नाम, नाम के चक्कर में दीक्षा लेते हैं लोग, नाम मिलेगा, कौन सा नाम मिलेगा, आ, मेरा नाम अच्छा नहीं दिया महाराज ने, मजा नहीं आया, नाम बदलने जाता हूँ। कुछ लोग ऐसा भी देखा हमने, नाम बदलने जाते हैं, जिनके नाम थोड़े उटपटांग से लगता है लोगों को, तो नाम बदलने के लिए जाते हैं। तो ये है, तो दीक्षा लेने का पर्पस पता नहीं क्या है, समझ नहीं आता ये बात। अब दीक्षा के लिए कोई प्रोग्राम करो, कोई टेस्ट करो, सब लोग यस आएंगे आएंगे। मंदिर में मार्जिन करने आओ, मंदिर में वाइंड अप सेवा करने आओ, नहीं प्रभु जी समय नहीं है प्रभु जी। हम्म? दुनिया में हर चीज़ करने का समय है, यानी कि हर व्यक्ति कुछ प्राप्त करना चाहता है, दीक्षा भी प्राप्त करना चाहता है व्यक्ति, कुछ प्राप्त कर। दीक्षा इसलिए नहीं ले जाता कि yes I will be eligible for serving, मेरे पाप समाप्त होंगे, मैं सर्व करूंगा। तो मुख्य पर्पज सर्व करना है, मुख्य पर्पज दीक्षा लेना नहीं है। मुख्य पर्पज हम दीक्षित हैं प्रभु जी, देखिए तीन, तीन माला है, कंठी पहनी है, देखिए हम्म? कई बार क्योंकि अनाउंसमेंट होती है ना, केवल दीक्षित व्यक्ति ही माना अभिषेक करेंगे, ये करेंगे, तो, तो हमें लगता है कि मैं लाइन में खड़ा हूँ, देखो इतने सारे लाइन में नहीं खड़े, मैं खड़ा हूँ। यहाँ ब्राह्मण दीक्षित लाइन में खड़ा है, ब्राह्मण दीक्षित मैं हो गया हूँ, देखो सारे लोग नीचे बैठे हैं, अब मैं कर रहा हूँ। तो ये बहुत सारी चीज़ें प्राप्त करने की इच्छा हो जाती है। लेकिन प्राप्त क्या करना था, प्राप्त करने थे ये गुण जो शिवानंद सेन दिखा रहे हैं, प्राप्त करने थे वो सेवा की भावना, उसमें कहीं नहीं है, कोई नहीं है सेवा के लिए अवेलेबल। हम्म? बस खाए पिए और खिसके। हम्म? हम तो यार किसके, खाए पिए और खिसके। हम्म? बस हाथ झाड़ा। हम्म? क्या कहते हो यार भाई, माथे तिलक गौर मिले ना, उस तिलक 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 ला लिया, बोलते गौर, बस हो गया काम। तो ये नित्यानंद प्रभु कैसे प्रसन्न होते हैं, ये नित्य ये दिखाया शिवानंद सेन ने, और उन्होंने उठका उनके उठ के उनका आलिंगन किया। हम्म? यही तो था जीवन का पर्पस। भगवान हमें अगर आलिंगन करें तो सोचिए हमने कितना प्रसन्न किया होगा उनको। आनंदित शिवानंद करे समाधान, आचार्य आदि वैष्णवेर दिला वासा स्थान। नित्यानंद प्रभु के व्यवहार से अत्यधिक प्रसन्न होकर शिवानंद सेन, अद्वैत आचार्य इत्यादि सारे वैष्णवों के लिए निवास स्थान की व्यवस्था करने में लग गए। हम्म? शिवानंद सेन किसमें लग गए? सबके लिए। अब गलती की गलती हालांकि गलती है नहीं, कोई टैक्स देने गए थे, लेकिन यदि व्यक्ति सोचे तो ये भी सोच सकता है कि जब मैं टैक्स देने गया था तो मैंने सारा काम अपने पर डिपेंडेंट क्यों रखा। ये भी है ना हमारे नेचर, मैं किसी को दे दूंगा तो मेरी इंपॉर्टेंस खत्म हो जाएगी। सब काम में अपनी टांग को अड़ा के रखो, क्या कि जब भी कुछ काम हो, प्रभु जी वो क्या, वो कहाँ है, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ दो मिनट, अरे बता दो, नहीं आ रहा हूँ दो मिनट। तो दूसरा फोन करा, प्रभु जी वो कहाँ पड़ा है, अरे आ रहा हूँ दो मिनट आ रहा हूँ। बताएंगे नहीं किसी को, क्योंकि बताते ही अपनी इंपॉर्टेंस खत्म हो जाएगी। हर सेवा पे होल्ड बना के रखो तो हर कोई पूछता रहेगा, तो नाम आएगा, चारों तरफ एक ही नाम लिया जा रहा है, वो प्रभु जी कहाँ हैं, वो प्रभु जी कहाँ हैं, वो प्रभु जी कहाँ हैं। हम्म, आदमी ऐसा भी सोच सकता है कि जब वो टैक्स देने गया था तो क्यों ना किसी को साथ में भेज दिया जाए, कोई अधिकार कोई पोजीशन की जरूरत ही नहीं है। हम्म, किसी चीज़ को होल्ड करके रखना ठीक नहीं है। हम्म, मैं आऊँगा, मैं बताऊंगा, सब वेट कर रहे हैं, प्रभु जी बता दो, प्रभु जी बताऊंगा बताऊंगा। हर चीज़ को इस तरह से व्यवस्थित करने का प्रयास। ऐसा अगर मैं आदमी सोचे, शिवानंद सेन ऐसे ही सोचना है मेरे से अपराध हुआ, हालांकि गए तो टैक्स देने थे, उन्हीं के लिए सेवा के लिए गए थे, लेकिन यदि हम इसको अपने ऊपर लें तो हम ऐसा सोचते हैं कोई असुविधा हुई ना, लोगों को वेट करना पड़ा ना, मेरे लिए ऐसा कुछ हुआ ना, क्यों नहीं मैं किसी को बता देता, क्यों नहीं किसी को करता, अगली बार प्रभु जी मेरे को कौन पूछेगा, मेरी सेवा ही खत्म हो जाएगी। क्या बकवास है, ये सेवा खत्म हो जाएगी, कितनी सेवाएं हैं, हम्म, सेवाएं तो अनलिमिटेड हैं। तो इस प्रकार से सारे वैष्णव के लिए निवास स्थान की व्यवस्था करने में लग गए। नित्यानंद प्रभुर सब चरित्र विपरीत, क्रुद्ध हैया लाठी मारी करे तारहित। नित्यानंद प्रभु का विपरीत स्वभाव उनकी विशेषता है, समझना बड़ा मुश्किल है। हाँ, इसलिए कहते हैं ना भगवान कि यस्यहम अनुग्रामी हरंती तद्धनम शनै, जिस पे कृपा करता हूँ उसको लूट लेता हूँ। हाँ, वहां कहते हैं योगक्षेमम वहाम्यहम, वहां कहते हैं कि सब प्रदान करता हूँ, यहाँ कहते हैं लूट लेता हूँ। <laughs> तो सब प्रदान भी उसी को करता हूँ जिसको लगता है, जहां लगता है ना भगवान को नहीं ज्यादा टॉर्चर करूंगा तो भाग जाएगा। हम्म, तब गुरु और कृष्ण उतना टॉर्चर नहीं करते हैं, कहते हैं अच्छा चल ठीक है, करो करो, और धीरे धीरे आगे बढ़ो। लेकिन जहां पर लगता है मुंडी मरोड़ दी जाए, हाँ इसको तो निचोड़ के निकाल लिया जाए, इस भवसागर से खींच लिया जाए एकदम, तो वहां पर हरंति तद्धनम शनै, जैसे श्रील प्रभुपाद। इधर बिजनेस, इलाहाबाद बिजनेस ठप, हम्म, मुंबई बिजनेस ठप, हाँ, परिवार ठप, सब कुछ ठप, कहाँ जाओगे। हम्म, इस प्रकार से भगवान जिस पर कृपा करते हैं। तो ये जो विपरीत विशेषता है उनकी, ये समझनी बड़ी कठिन है। ये बताएं, जब क्रुद्ध होकर किसी पर पाद प्रहार करते हैं तो वस्तुतः उनके हित में होता है। इसी प्रकार से वो गाली देते हैं रघुना-, रघुनाथ दास को, और चोर क्या कर रहा है वहां पर, चोरी कर रहा है। वो बेचारे क्या कर रहे थे, दूर से प्रणाम कर रहे थे। हम्म, कहता है चोरी कर रहा है, दूर दूर से कृपा लूटता है, इधर आ। तो इधर आते ही उसके सर पर एक तरह से लाठी मारी, सर पर पैर रख दिया। हम्म, और फिर उसको अटूट कृपा अच्छा इन सबको खिला प्रसाद। हाँ, लूट गया, मर गया, गए पैसे सारे। कितनों को खिला, अरे बाप रे, हजारों लोग। मतलब गंगा का तट दिख नहीं रहा है, सारी सारी दिख रहे हैं। जब गंगा का तट खत्म हो गया तो लोगों ने गंगा जी में जाकर प्रसाद पाना शुरू किया। सोचा कभी ऐसी प्रसाद हम डिस्ट्रीब्यूशन किया है कि नदी में लोग खड़े हैं, नदी में ही प्रसाद दे रहा है आदमी, क्योंकि तट खत्म हो चुका है। इतने लोगों का प्रसाद।
हाँ, ये दंड और वो कर रहे हैं, बड़ी प्रसन्नता से कर रहे हैं। तो ऐसा कई बार टॉर्चरस बिहेवियर भगवान दिखाते हैं, लेकिन अपने शुद्ध भक्तों के साथ दिखाते हैं। बाकी लोग तो कहते हैं ऐसा है, सब बकवास है, सब ये है, जा रहा हूँ मैं, छोड़ रहा हूँ मैं। तो इस प्रकार का स्वभाव नित्यानंद प्रभु का है और उनके शुद्ध भक्त उससे ऐसा रिएक्ट करते हैं। तो एक अद्भुत चरित्र हमें देखने को मिलता है। हम इसका अगर कुछ रंच मात्र भी पैदा कर पाएँ तो ये बहुत बड़ी कृपा होगी। हमसे गलतियाँ तो होती हैं, हम ऐसा नहीं कर पाते, लेकिन जब ये रियलाइज़ होता है बाद में, क्योंकि उस वक्त तो हमारा जानवर नेचर सामने आ ही जाता है, लेकिन बाद में हम जाकर चरणों पर गिर सकते हैं, क्षमा मांग सकते हैं, क्योंकि इसी प्रकार भगवान को प्रसन्न किया जा सकता है। हरे कृष्णा। श्रील प्रभुपाद की जय, Sri Chaitanya Charitamrita की जय, श्री कृष्णदास कविराज की जय।